चलिये बात करते हैं group और component के बारे में सबसे पहले हम दो box बना लेते हैं, किसी भी size का उसके बाद उनको push करते हैं एक random height पर उसके बाद उसको right click करके group create कर लेते हैं और ऐसे ही हम एक component बना लेते हैं तो उसके बाद जो ग्रुप है उसकी हम कुछ कॉपी कर लेते हैं ऐसे हम कॉम्पोनेंट की कुछ कॉपी ले लेते हैं इसके बाद ग्रुप की अंदर जाकर हम से पैंसिल से एक लाइन ड्रो करते हैं और उसको पुश करते हैं किसी भी हाइट पर ऐसे ही हम कॉम्पोनेंट में करेंगे लाइन लेंगे उसके बाद उसको पुश करेंगे किसी भी रैंडम हाइट पर तो जैसे आप देख रहे हैं कि ग्रुप में जब हमने कुछ चेंजिस किये तो जो उसकी copies उठाई गई थी उसमें कोई changes नहीं हुए ऐसी ही जब हमने component में कुछ changes किये तो उसकी जो हमने copies उठाई हुई थी तो similarly उन्होंने भी react किया तो ये difference होता है component और group के अंदर Thank you so much for watching